1932 खतियान आधारित स्थानीय विधेयक एक बार फिर झारखंड विधानसभा से हूबहू पास हो गया। इस दौरान झारखंड विधानसभा में क्या कुछ हुआ, किसने क्या कुछ कहा, ये जानते हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय हैं। संजय, एक बार फिर से ये विधेयक पास हो गया जिसका इंतज़ार अभी हाल के दिनों में कई दिनों से लगातार किया जा रहा था और ये चर्चा थी कि सरकार क्या हूबहू पास करेगी या फिर नहीं करेगी, और अगर पास होता है तो फिर आगे क्या होगा। सबसे पहले तो ये बताइए कि विधानसभा में जब इसे पेश किया गया उसके बाद फिर क्या कुछ नज़ारा देखने को मिला, कौन समर्थन में रहा, कौन विरोध में रहा?
समर्थन में तो सब हर दल रहा 1932 का जो विधेयक था, लेकिन कुछ दल जो है उसमें शर्त डाल रहे थे और वो यह चाह रहे थे कि राज्यपाल ने जिस तरीके से सुझाव दिया है इस बिल को लौटाते वक्त, उस पर चर्चा हो और एक बीच का रास्ता निकाल करके यहाँ के लोगों का जो सरकार जो ये बार बार दावा कर रही है कि मंशा है कि यहाँ के स्थानीय लोगों को 100% रिजर्वेशन दें, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ के लोगों को नौकरी मिले, उस पर ज़्यादातर लोग चर्चा चाह रहे थे। इवन सत्ता दल के जो कुछ विधायक हैं वो लोग भी चर्चा चाह रहे थे कि इस पर चर्चा हो। शिल्पी नेहा तिर्की ने बाकायदा मेरे ही एक इंटरव्यू में कहा भी कि इस पर चर्चा होनी चाहिए थी और एक रास्ता निकालना चाहिए था जो सुझाव भेजा गया है राज्यपाल के तरफ से। हालांकि वो खुश भी थी कि 1932 का विधेयक जो है फिर से पारित करा लिया गया है और सरकार का एक तरीके से डेडिकेशन दिखता है अपने वादों के प्रति। लेकिन सबसे पहले जब चर्चा शुरू हुआ सनी, तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस पे बोलने के लिए सामने आए और मुख्यमंत्री ने कई सारी बातें कही और उन्होंने जो सबसे महत्वपूर्ण बात कही वो ये कहा कि राज्यपाल को किसी भी विधेयक में संशोधन का अधिकार नहीं है। और जहां हाँ, ये सदन के अंदर उन्होंने कहा, ये पॉइंटर है उनके पूरे भाषण का, जिसको हम लोगों ने हेडिंग के तौर पर भी खबरों में लगाया।
ये सदन के अंदर,
लेकिन इसके साथ साथ और भी कई सारी बातें उन्होंने कही है। वो बोले कि देखिए 1932 जो है झारखंड का आत्मा है और ये बहु प्रतीक्षित मांग है जिसको लेकर के झारखंड की जनता जो है निगाहें टिकाई हुई है। और 9वीं अनुसूची में डालने का जो मसला है जिसको लेकर के सवाल उठ रहा है कि 100% रिजर्वेशन नहीं दे सकते हैं, नियोजन का जो अधिकार है वो पूरे देश के लोगों को है, 100% नियोजित आप एक ही स्टेट के लोगों को नहीं कर सकते हैं। तो उस पर उन्होंने बाकायदा कहा कि जो 2-3 जो रिकमेंडेशन देते हुए जो सुझाव भेजा गया है, आपको याद होगा कि राज्यपाल ने जो सुझाव दिया है जिसमें हवाला दिया गया है कि देश के अटॉर्नी जनरल ने कई सारी बातें कही है।
मतलब बिल जो लौटाया है सुझाव के साथ, वो सुझाव आप बता रहे हैं।
हाँ, तो नहीं, उसी सुझाव में जो कई सारी बातें थी जो मोटा मोटी तौर पे तो दर्शकों को मालूम है, लेकिन मुख्यमंत्री ने जिन चीज़ों का जिक्र किया, उन्होंने कहा, देखिए बहुत सलीके से, राजनेता हैं और उनको मालूम है कि कैसे अपनी बातों को जो है सही दिखाना है। तो उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल की बातों को ठीक है कि मानना चाहिए, लेकिन अटॉर्नी जनरल ने तो बाकायदा कहा है सुझाव देते हुए कि बहुत ही अच्छे दिशा में राज्य सरकार का प्रयास है और ये जो आरक्षण को लेकर के जो प्रयास सरकार कर रही है वो ठीक है। उसके साथ कुछ सुझाव दिए हैं, लेकिन उन सुझावों को के लिए जो आधार बनाया गया है, 2-3 अलग अलग स्टेट का जो है उसमें हवाला दिया गया है कि फलना बनाम फलना के बीच में जो लड़ाई हुआ तो उसमें क्या कुछ सामने आया था। तो ये सब बातें रही और मुख्यमंत्री ने खुल करके कहा कि इसमें कोई संशोधन का मसला नहीं है, हूबहू हम लोग ये भेजेंगे और इसमें जो है आप मदद कीजिए और बीजेपी को इसमें मदद करनी चाहिए। उसके बाद फिर नेता प्रतिपक्ष आए, नेता प्रतिपक्ष ने समर्थन तो किया, लेकिन मेन जो पॉइंटर अमर बाउरी ने उठाया, उन्होंने कहा कि देखिए 1985 का भी कट ऑफ लागू करके हम लोगों ने लाखों नौकरियां दी। वो रघुवर दास के कार्यकाल को याद कर रहे थे और बाकायदा उन्होंने कहा कि उन लाखों नौकरियां में ये दावा है कि 95% नौकरियां जो है वो यहाँ के लोगों को मिली है। तो एक तरीके से वो बोल रहे थे कि ये जो जिद पकड़ी हुई है हेमंत सोरेन की सरकार कि 1932 ही लागू करेंगे और इस जिद के कारण जो यहाँ के लोगों को नौकरियां नहीं मिल पा रही है क्योंकि नीति स्पष्ट नहीं है, तो उसका एक बीच का रास्ता निकाला जा सकता है। और बाउरी बोले कि 1932 भी हम ही देंगे। हालांकि ये कंट्राडिक्ट करता है कि एक तरफ आप 1985 आप लाए थे जब सत्ता में थे, तो अब 1932 की भी बात कर रहे हैं। तो अमर बाउरी जैसे लोग जो हैं, जो विपक्ष में हैं, बीजेपी में जो हैं, नेता प्रतिपक्ष हैं, वो ये बोल रहे थे कि आप इसको नौवीं अनुसूची में डालने के लिए क्या इतना प्रयास करने की बात है, आप झूठ मूठ का लटकाना और भटकाना चाहते हैं यहाँ के लोगों को। आप सीधे कैबिनेट जाइए और कैबिनेट में आपके पास अधिकार है, आप राज्य खुद अपने सक्षम है इसको लागू करने के लिए। तो आप अगर इसको नौवीं अनुसूची में डालने की कोशिश करवाने के लिए आप बोलते हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट जो है ऑलरेडी बोल चुका है कि नौवीं अनुसूची में का भी जो है असेसमेंट हम कर सकते हैं ज़रूरत आने पर। लेकिन फिर आप सुदीप सोनी को अगर बयान देखेंगे तो सुदीप सोनू उन्हीं चीज़ों का वो हवाला दे रहे थे। तमिलनाडु में कैसे, तमिलनाडु जो 69% आरक्षण दे रहा है उसको कैसे संविधान ने सुरक्षित किया है उस नियम कानून को नौवीं अनुसूची के तहत, उसका वो जिक्र कर रहे थे। बिहार की बात कर रहे थे सुदीप सोनू, वो बाकायदा बोल रहे थे कि देखिए बिहार ने कैसे 75% आरक्षण कर दिया है और बिहार ने भी केंद्र को भिजवाया है कि भाई इसको नौवीं अनुसूची में डाला जाए। तो यहाँ बीजेपी उस तरीके से मदद नहीं कर रही है। तो सत्ता पक्ष के तरफ से ये दिखाया गया कि नौवीं अनुसूची में डाले जाने में जो मदद बीजेपी की तरफ से होना चाहिए वो सत्ता पक्ष को नहीं मिल पा रहा और यही वजह है कि ये बिल जो है एक साल के बाद लौटाया गया और दोबारा से पारित कराना पड़ रहा है। और बीजेपी के नेता जब सदन के अंदर बोल रहे थे तो उनकी कोशिश यही रही साबित करने की कि सत्ता पक्ष सिर्फ और सिर्फ दिखावे की राजनीति कर रही है 1932 के नाम पे, इनको बेनिफिट्स नहीं देना है, ये लटकाना और भटकाना चाहते हैं, इसलिए लंबी पेचीदगी में जो है ये चाहते हैं कि राज्य की जनता जो है जाए और युवा भटकते रहे सड़कों पे। तो कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे सनी, तो ये पॉलिटिक्स ही दिख रहा है और दोनों तरफ से हो रहा है, ये कहने में कोई गुरेज भी नहीं होना चाहिए।
ये लोबिन हेम्ब्रम कहीं सुने कि उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया गया, ऐसा बोल रहे हैं,
नहीं, लोबिन हेम्ब्रम सहित कई सारे ऐसे नेता, आज बाबूलाल मरांडी भी काफ़ी दुखी हुए, उनका इंटरव्यू भी फॉलोअप पे जो दर्शक हैं वो देख सकते हैं कि बाबूलाल मरांडी बार बार यह प्रयास कर रहे थे कि उनको बोलने का मौका दिया जाए। देखिए हुआ क्या, हूबहू मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ही 1932 पे चर्चा होना शुरू हुआ तो हेमंत सोरेन के बाद नेता प्रतिपक्ष को जो है स्पीकर ने कॉल किया कि आप आइए अपनी बात रखिए इस पे। लेकिन जैसे ही अमर बाउरी खड़ा हुए तो अमर बाउरी के साथ साथ बीजेपी के दूसरे जो विधायक हैं सदन के अंदर, वो लोग यह मांग करने लगे कि बाबूलाल मरांडी चूंकि राज्य के पहले मुख्यमंत्री रहे हैं और वरिष्ठ नेता हैं, विधायक हैं, तो उनको बोलने का मौका दिया जाए। लेकिन स्पीकर ने उस वक्त यह कहा कि आप पहले बोल लीजिए, इनको भी मौका मिलेगा। लेकिन उसके बाद अमर बाउरी बोलने लगे। अमर बाउरी के बाद सुदिव्य सोनू भी बोले, नीलकंठ सिंह मुंडा भी बोले, समरी लाल भी बोले। लेकिन इसके बाद हुआ क्या कि प्रदीप यादव खड़े हुए और प्रदीप यादव ने कहा कि ये विधेयक वो है जो पहले ही सदन से पारित हो चुका है सर्वसम्मति से, तो इस पे चर्चा की जरूरत नहीं है।
इसमें चर्चा की जरूरत ही नहीं है।
तो उसके बाद फिर स्पीकर ने उस पर वोटिंग करा ली, सभी ने सहमति जताई और फिर उस पर चर्चा ही बंद हो गया। तो इसी में न बाबूलाल मरांडी को मौका मिला, न लोबिन हेम्ब्रम को मौका मिला, न ही शिल्पी नेहा तिर्की जो नाराजगी जता रही हैं उनको भी मौका नहीं मिला। तो ऐसे कई लोग जो चाह रहे थे कि चूंकि बड़ा मुद्दा है ना, सब लोग अब चाहते हैं कि भाई राज्य सुन रहा है कि 1932 पे कौन क्या कर रहा है, किस तरीके का कौन पक्ष रख रहा है, तो हर कोई चाह रहा था कि बोले। लेकिन प्रदीप यादव जब उठ करके वो नियम का कोई हवाला दिए और उसके बाद हुआ ये कि वोटिंग करा लिया गया, तो कई सारी बातें हैं। और बाबूलाल मरांडी जी को लेकर के जो मामला है सनी, कि जेबीएम भले ही विलय कर लिया हो बीजेपी के साथ, लेकिन सदन में अब भी जेबीएम जिंदा है, तो वो जेबीएम के विधायक के तौर पर बैठते हैं और वहाँ नेता हैं प्रदीप यादव। तो मामला यहाँ
ऐसा लगता है कि स्केलेटर पूरा अपने पास ही रखे हैं। कल मैं सदन की कार्रवाई देख रहा था तो उसमें देखा कि वो जैसे ही संसद का उदाहरण दिए कि किस तरह वहाँ पर सांसदों को निलंबित कर दिया गया, सरकार का वो आभार प्रकट कर रहे थे, विधानसभा अध्यक्ष का आभार प्रकट कर रहे थे, और उसके 5 मिनट के अंदर ही यहाँ के बीजेपी के विधायक निलंबित हो गए।
नहीं, ये कहना सही नहीं होगा कि स्पीकर कैसे रेगुलेट हो रहे हैं। स्पीकर स्वतंत्र हैं, वो दोनों सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के तरफ नज़र बनाए रखते हैं। हालांकि ठीक है कि लोग कुछ भी बोलते हैं। प्रदीप यादव का यह हक है कि वो मांग सकते हैं कुछ भी, बीजेपी के भी विधायकों
कल और फिर आज आप बोल रहे हैं कि वो बोले और उसके बाद सब कुछ खत्म।
नहीं, टेक्निकली बोलते हैं और प्रदीप यादव को जानकारी है, तो ये कह देना कि वो रेगुलेट कर रहे हैं ये सही नहीं होगा, ये बात बिल्कुल सही नहीं होगा।
वो टेक्निकली बोलते
तो कुल मिलाकर के यही हुआ और आखिरकार 1932 का जो विधेयक है फिर से पारित करा लिया गया है, फिर से वो राजभवन जाएगा। लेकिन जो चीज़ें हो रही हैं वो जनता, देखिए एक चीज़ जो सनी जिक्र करना चाहिए कि आपको याद होगा कि पिछले साल 11 नवंबर को ये विशेष सत्र बुला करके 1932 का विधेयक पारित हुआ था सदन से। उसका एक उत्साह जो था वो उत्साह आपको आज रांची में खास करके राजधानी में देखने को नहीं मिल रहा होगा। वो आतिशबाजी, जश्न का माहौल, वो उत्साह, जाहिर सी बात है 1932 वाकई में झारखंड के आत्मा,
कैबिनेट से भी जब पास हुआ था तो उस समय जगन्नाथ महतो जी जीवित थे, किस तरह से जो है वहाँ रंग गुलाल अबीर पटाखा सब कुछ छूटा था।
बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं, वही चीज़ मैं आपको याद दिला रहा हूँ। और याद दिलाने के पीछे का जो मकसद है मेरा समझाने का, वो ये है कि अब लोग जो कि कंटेंट जो है ना, फैक्ट सब लोगों के पास पहुंच रहा है बहुत आसानी से। ठीक है कि व्हाट्सएप पे कई सारी मैक्सिमम कह लीजिए कि दुरुपयोग की जाने वाली चीज़ें पहुंचती है, लेकिन उसी व्हाट्सएप और सोशल मीडिया के ज़रिए जो है, जो एकदम सुदूरवर्ती इलाके में जो लोग बैठा हुआ है उन तक भी जानकारियाँ पहुंच रही है। वो लोग देख और समझ रहे हैं कि कैसे जो है इसमें क्या अड़चने हो सकती है, आ रही है और क्यों राज्यपाल ने लौटाया है। तो लोग शायद समझ भी रहे हैं कि भाई पॉलिटिक्स हो रहा है और दोनों तरफ से हो रहा है। ऐसा ये नहीं बोला जा सकता है कि सत्ता पक्ष कर रहा है और विपक्ष नहीं कर रहा है।
तो बिल्कुल ये हमारे सहयोगी संजय रंजन थे जो लाइव बता रहे थे सदन के अंदर की क्या कुछ तस्वीरें थी, क्योंकि दिन भर की सदन की कार्रवाई आप देख नहीं सकते और कल तक आपके हाथ में अखबार पहुंचे इतना इंतज़ार नहीं कर सकते। और यही वजह है कि छोटा सा संक्षेप में डिस्कशन करके हम लोगों ने ये बताने की कोशिश की है आपको कि आखिर सदन में 1932 जब पास हुआ या फिर जब हो रहा था तो सदन के अंदर की क्या तस्वीर थी, कौन क्या कुछ बोला, कौन क्या कुछ बोलना चाह रहा था और कौन क्या कुछ छुपाना चाह रहा था। ये सब कुछ इस छोटे से वीडियो में आप देख सकते हैं। अच्छा लगा हो तो आप शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। शुक्रिया।
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.